नमस्कार दोस्तों, Material Knowledge MK with DK में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और जो भी प्रैक्टिकल इंडस्ट्री इंडस्ट्री के अंदर जो काम करते हैं, प्रैक्टिकली काम करते हैं, उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लस जो ITI students है उनके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से दो से तीन क्वेश्चंस इंटरव्यू के अंदर पूछे भी जाते हैं। तो आज का जो ये टॉपिक है वो है ABC Class, यानी GI Pipe जो होते हैं उसकी क्लासेस जो होती है, A Class के पाइप, B Class के पाइप और C class के पाइप जो होते हैं उनके रिगार्डिंग ये है। और ABC Class जो पाइप होते हैं उनको अपन Color से कैसे पहचानें? जी हाँ दोस्तों, आप Color से आइडेंटिफाई बता सकते हैं कि ये A Class का पाइप है या B Class का पाइप है या C class का पाइप है। ये मैं आपको इस video में बताऊंगा। ये देखिए, ये देखिए, ये GI Pipes हैं, इनके ऊपर ये अलग-अलग Color मेंशन होते हैं, जैसे ये रेड Color, ये येलो Color और ये ब्लू Color. तो इनका मतलब होता क्या है? तो यही है कि GI Pipe को Color से कैसे पहचानें। और इसमें मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा। उस ट्रिक में सिर्फ आप दो सेकंड के अंदर पहचान पाएंगे कि ये GI Pipe है, A Class का पाइप है या B Class का है या C class का। इसमें तीन तरह के Color होते हैं, येलो, ब्लू और रेड। दोस्तों इसमें मैंने आपको एनिमेशन के द्वारा ये भी video बनाया है और इसमें मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर ही बताया है, ताकि जो हिंदी मीडियम है उनके लिए भी बेनिफिट रहे और इंग्लिश मीडियम जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी बेटर रहे। इस video को देख के आप खुद अपने आप को इंजीनियर बन, बना सकते हैं और आप खुद भी इंजीनियर बन सकते हैं। ये सभी के लिए, चाहे वो वर्कर हो चाहे या स्टाफ हो, इंडस्ट्री के अंदर जो काम कर रहा हो। दोस्तों अगर आपको मेरा ये video अच्छा लगेगा तो आप इस video को, इस चैनल को ज़रूर Subscribe करना, लाइक करना और शेयर करना। दोस्तों पहले मैं आपको बताना चाहूँगा GI Pipe होते क्या है। GI means galvanised iron pipe. ये जो पाइप्स होते हैं ये एक तरह से स्टील के पाइप होते हैं जिस, जिसके ऊपर जिंक की कोटिंग लगी होती है, जो मटेरियल को रस्ट से और बचाते हैं या उनके ऊपर जंग आने से रोकते हैं। ये जो पाइप कहाँ यूज आता है? ये बेसिकली जो पाइप यूज आते हैं वो होते हैं कि वाटर जो घरों में के अंदर जो पानी सप्लाई करते हैं घरों के अंदर या बिल्डिंग के अंदर, वहाँ पे ये पाइप, पाइप यूज आते हैं। प्लम्बिंग के अंदर ये पाइप यूज आते हैं और फायर फाइटिंग इक्विपमेंट इंस्टॉलेशंस जहाँ पे होता है वहाँ पे ये पाइप यूज़ में आते हैं।
अब मैं आपको बताऊंगा कि आप A Class के पाइप को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। दोस्तों, आपके लिए मैंने एक सिंपल ही डिजाइन ये मैंने मेंशन किया है। जैसे ये फॉन्ट जो है A Class, मतलब ए के अंदर आप बता सकते हैं ये येलो, ये येलो कलर के अंदर है, तो आप को पता पड़ जाएगा कि मैंने A Class के जो पाइप होते हैं उसके ऊपर येलो कलर की मार्किंग होती है। इसी तरह से मैंने ये Color Coding के द्वारा, इसके एनिमेशन के द्वारा ये video बनाया है ताकि आपको पता पड़ जाए कि ये कौन से कलर का पाइप किस क्लास का होता है। जैसे यहाँ मैंने यहाँ पे इसमें येलो कलर किया है, मतलब ये A Class के जो पाइप होते हैं वो येलो कलर के होते हैं। ये देखिए, यानी जिनके ऊपर येलो कलर की मार्किंग हो गई वो A Class के पाइप होते हैं। अब इनकी A Class के पाइप की फीचर्स क्या है, क्या-क्या इनकी विशेषताएं हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे यहाँ पे मैंने आपको पहले बता दिया था, एक आइडेंटिफिकेशन कलर जो होता है वो होता है इनका येलो। थिकनेस, A Class के जो पाइप होते हैं वो लाइट ड्यूटी यानी लाइट थिकनेस के होते हैं, यानी इनकी थिकनेस काफ़ी कम होती है। और जो प्रेशर जो होता है, इनकी प्रेशर जो स्ट्रेंथ होती है वो भी काफ़ी कम होता है। ये ढाई के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर झेल सकते हैं। रेट, रेट कंपैरिजन की बात की जाए तो ये काफ़ी सस्ते होते हैं बी और C Class के मुकाबले। अब आते हैं बी क्लास। जैसे मैंने यहाँ पे दर्शाया है बी, ये जो होता है ब्लू कलर में कर रखा है, तो यानी बी क्लास जो वाले जो पाइप होते हैं उस पर ब्लू कलर के लाइनिंग रहती है। ये देखिए, यानी इनके ऊपर आपके यहाँ ब्लू कलर की लाइनिंग रहेगी तो ये हो गए बी क्लास के पाइप। और आपको अगर सिंपल याद है ना, बी फॉर ब्लू, यहाँ जो होता है बी के अंदर बी जो क्लास होते हैं उसमें ब्लू, ब्लू में पहला अक्षर जो होता है ब्लू बी होता है, तो यानी बी क्लास वाले पाइप जो होते हैं ब्लू कलर के होते हैं। इनके फीचर्स की बात की जाए तो मैंने जैसे आपको बताया है यहाँ पे ये ब्लू कलर के होते हैं। थिकनेस जो होती है ये मीडियम होती है, यानी जैसे बी, बी आता है ए और सी के बीच में तो ये मीडियम थिकनेस के पाइप होते हैं। प्रेशर जो होता है इसमें भी प्रेशर जो होता है ए और सी के बीच वाला होता है, जैसे होता है ढाई से पाँच के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और अगर रेट की बात की जाए तो ये जो होते हैं ना A Class से तो महंगे होते हैं लेकिन C Class से सस्ते होते हैं। यानी एक तरह से कह सकते हैं अपन बी क्लास के जो पाइप होते हैं बीच वाले होते हैं। अगर आपको थिकनेस की बात की जाए तो थिकनेस भी बीच वाली होती है। रेट की बात की जाए तो रेट भी इनकी ए और सी से बीच वाली रेट होती है।
अब आते हैं सी क्लास। अब जैसे मैंने यहाँ पे मार्किंग किया है ये रेड कलर में, यानी जो सी क्लास की जो पाइप होते हैं वो होते हैं, इनके ऊपर जो लाइनिंग्स होती है वो होती है रेड कलर में। ये देखिए, ये यहाँ पे जो रेड कलर के वो होती है वो होते हैं सी क्लास के पाइप। इनके फीचर्स की बात की जाए तो ये होते हैं रेड कलर की कलर्स होते हैं। थिकनेस जो होती है ये हैवी होते हैं वेट के अंदर, यानी ए और बी क्लास से ज़्यादा थिकनेस वाले होते हैं और ज़्यादा भारी होते हैं। प्रेशर की बात की जाए तो ये हाई प्रेशर झेल सकते हैं, यानी ढाई, जैसे मैंने पहले देखा ए क्लास में ढाई सेंट के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, बी क्लास होता है ढाई से पाँच, और ये जो होता है ढाई से साढ़े सात के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और अगर रेट की बात की जाए तो ये सबसे कॉस्टली पाइप होते हैं, यानी ए और बी क्लास से ज़्यादा महंगे होते हैं ये। अब आपको मैंने एक, मैंने जैसे पहले ही बताया था कि आप इसको ट्रिक के द्वारा कैसे समझा समझ सकते हैं, और मैंने एक समरी बताई है, बनाई है इसके अंदर कि इसको पूरे ये जो पूरा वीडियो है कि समरी जो है इसके अंदर मैंने आपको दर्शा दिया है। आप इसका चाहिए तो स्क्रीनशॉट खींच के रख सकते हैं, ताकि ये आपके प्रैक्टिकल जब आप काम करते हैं तो वहाँ पे भी आपके काम में आएगा। जैसे मैंने यहाँ पे ट्रिक बताई है, पहले तो मैं यहाँ लिखा है ए क्लास, बी क्लास और सी क्लास। अब जैसे आइडेंटिफिकेशन कलर कि कौन सा कलर का पाइप क्या है, जैसे मैंने आपको पहले कलर उसमें भी बता चुका हूँ, लेकिन इसमें अगर आपको पहचानना है तो ये ट्रिक है Y B R, Y B R, Y B R means Y एक बी सी, ए बी सी आप ऐसे याद रखिए, और इसमें हो गया Y B R. Y B R means yellow, blue और रेड, वाई बी आर। आप ये वर्ड याद रखिएगा, Y B R means yellow, blue और रेड। अब जब थिकनेस के रिगार्डिंग अपन बात करें तो थिकनेस में आपको याद रखना होगा L M H, L M H, L M H, Y B R, L M H, Y B R, L M H. यानी एल होता है लाइट ड्यूटी, ये होता है मीडियम ड्यूटी और ये होता है हैवी ड्यूटी, यानी हैवी थिकनेस, यानी जिसकी थिकनेस ज़्यादा होती है। इसकी थिकनेस मीडियम होती है, इसकी थिकनेस लाइट होती है। अब जहाँ प्रेशर की बात की जाए तो मैंने आपको पहले बता दिया था कि ये जो प्रेशर इसका कम होता है, इसका पीछे प्रेशर ढाई से पाँच यानी मीडियम साइज का होता है, और इसमें ढाई से साढ़े सात के जी पर सेंटीमीटर का इसको प्रेशर ये झेल सकता है। और रेट की मैंने आपको बताया था कि ये पाइप सस्ता होता है, ये मीडियम यानी ए और सी के बीच का होता है, और ये जो होते हैं सबसे कॉस्टलियर पाइप होते हैं। अब इसमें यहाँ पे मैंने आपको <coughs> फ़ोटो भी दी है ताकि आप इसमें आप पहचान सकें। जैसे ये येलो कलर, ये ब्लू कलर और ये रेड कलर के आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस शेयर को, इस चैनल वीडियो को आगे से आगे शेयर करें ताकि सभी के लिए ये बेनिफिट रहो और सभी इंडस्ट्री में जो पर्सन काम करते हैं जहाँ पे ये GI Pipe यूज़ होते हैं उनके लिए ये काफ़ी उपयोगी साबित होगा। तो इस वीडियो को लाइक शेयर करें और मेरे जो चैनल है Material Knowledge MK with DK को, इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।